कि स्ट्रीकादी सारयानू सत्गुरु क्लासिज दी ओनलाइन क्लास देवे तोड़ा सब्ता स्वागत है। स्टुडेंट्स आज जब आ अर्थ दे बारे डिटेल जगाल करांगे। देखो अर्थ है जड़ा अपनी तर्थ है जड़ी ए थर्ड प्लैनेट है संतों बाद है। फर्स्ट मर्क्री सी देन वीनेस देन आर्थ और अर्थ है जड़ी ओ फिफ्ट बिगेस्ट प्लैनेट है। एक को एक प्लैनेट है जिन्दे ते अज़े तक लाइफ पोसीबल है। और अर्थ दा सिरफ 29 प्रसेंट है जिस्टे लेंड है। और उस तो इलावा जो 71 प्रसेंट है पानी देनाल, ओशन्स देनाल, सी देनाल, गलफ देनाल कवर है। और इस हिस्टे नूम हाइड्रोस्पीर भी के धिन्या है। अर्थ नूँ प्रोदेख नहीं है। और एथे नजर आ रहे है, blue planet, blue blue नजर आ रहे है, that is the reason, कि उखे थे 51% है, ताहा करक्के अर्थ नूँ अपा blue planet भी का दिन्या, ठीक है, उन अपा गाल करदिया, अर्थ दे बारे one by one points नू, देखो, अर्थ दे बारे, अगर अपा समझे ना, ता अर्थ है ना जेडी, इन दिचना tilt है, tilt मतलब अर्थ टेटी है, किनना tilt है, एक्जेक्ट फिकर दी में गाल करां, ता 3.4 डिग्री टेल्ट है, किस हिसाब नाल tilt है, आँ देखो, आवली यडी लाइन है, इल्कुल सेंट्रल ही लाइन है, एक परपेंडिकुलर है, अगर मैं इस प्लेन दीगाल करां, ता प्लेन तो अगर मैं मैं अजर करां, इस प्लेन तो मैं अजर करां, अगर मैं इस प्लेन ते सामनाल देखां, और प्लेन ते सामनाल, जीडा आर्फ न एक सि अवली लाइन है, जी या परपेंडिकुलर है, तो सिंपल जी कहला है भी अर्थ किन्नी टेटी है ते अपना आंचर आएगा कि अर्थ साथे टेई डिग्री टेटी है ठीक है अर्थ सांधे बिलकुल सामने है तो मैं मैं अगर आर्थ सांधे बिलकुल सामने है गभते समर वएगी देन उसतोबाद विंटर नि गल्रख विंटररश भेशनी खीत remark टेंस अकुल क्टितृ। को कि मुझा हो देखो जदू जेसर टाइम कि विंकर ना विंकर करें में अर्थ है Nosher Penny स trade the डार्क अडार्कली साइड आगया ठीक है मतलब क्यों है कि जदो ये दूसरी साइड चला गया तो सांड्रेस ड्रेक्ट नहीं पह रही है होने ते जड़ा सद्रन हेमिस्फेर है और अब साउथ अला पाठा है उत्थे समर आजेगी जब आएंदे ओपोजिट डाइग्राम देखो जदो ये थे नौर्थ हेमिस्फेर चे समर सी मतलब सांड्रेस ड्रेक्ट पहरी हैं सी ता कोशने पुच्छा जन्दान देख कि ए अर रोटेशन वर्सिज रेवलुशन फर्स्ट फॉल रोटेशन होंदा किया तो श्पिन ओर टर्न ये मतलब किया कि जदो में कोई भी एक अब्जेक्ट है वो अब दे एक्सिज आप दे तुरे दे तो वाले को मंदिया तो नू रोटेशन के ने रेवलुशन दा मतलब हुंद दे तो इस पंजा मिन्ट पाण एक पत किया का बच्चा मिन्ट पचारस किपन फिरुटेशन थी तुन आगर पुछे जावे कि अगर येस ये एस रोटेशन सीज आँड कीद्दय तो डे एन्ड नाइट मिंसर econo अ अगला टोपिक है अपना लेटिटूट फॉल वाटिटूट ना इस मीनिंग अफ लेटिटूट ना इमेजनरी लाइंज है मेजनरी लाइंज कित्थो लेके कित्थो तक है बेसिकली दिख्या जबे तब ड्रेक्शन दे सामनल कर दिया उपराली ड्रेक्शन नोर्थ होंदी है आवली ड्रेक्शन उपराली मेशा नोर्थ रहेगी निच्च आली ड्रेक्शन दे साउथ रहेगी आवली ड्रेक्शन वेस एस्ट वे ठीक है हुंदे मैं practically गाल करां तो मैं एक अलकाम कि latitude कि यह west to east वाल west to east वाल imaginary lines बनी याई है latitude कि यह west to east वाल imaginary lines बनी आई है ठीक है west to east वाल imaginary lines बनी आई है latitude होन आपपा देख देख देखो बिल्कुल सेंटर ते इकवेटर एकवेटर मतलब जीरो डिग्री है इसते बाद पंदरा डिग्री आ गया देन ती आ गया देन पंताली आगया देन साथ आ गया देन अभी डिग्री आ गया चूहँड नीचे भी होगा उस्तोबाद पंदरावी पत्ची होनना इसे चीजनू एग्जामीनर इस तरीके नाल पुछता है कि सेंट्रली लाइन जीलो डिग्री है जैसनू आपना नाम की दिता है एकोएटर है एस तो उपर बिल्कुल नोर्थ ते ते इसनू आपना नाम की दिन्नेया ट्रोपिक ओफ क अइंसर सी उमी नीचे 73 डिग्री साउथ ट्रोपिक ओफ कैप्री को नांग है क्यों निम्हां क्लिर किता है वी उपर अले क्वेटर्ट आवडी नौर्थ है निचे अले ड्रेक्शन साउथ है जिदरा अले एससाइज्ड आले ड्रेक्शन साउथ है डिह तें अले थे ऊपर नाओरत्पोते तरटाम double as a Medical with cancer. क्योंकि उपर आर्र्ट कोशन है। वे नीचे अंटार्टीक है तो इस चरके न्हों अंटार्र्टिक सरकल करें। में डोसट्उच सीवी उपर नौर्थ पोल है नीचे इस दिकले वह दुखेलए। यह थे नॉर्थ पोल है यह से आग्या आग्या साउथ पॉल तबला मैं एस चीज नूँ जेड़ा जीरो डिगरी पंदरा डिगरी ती डिगरी पंताली डिगरी यह नूँ हूर जूम करके तम दखा रहे हैं कि एक्चुल देविच लैटिटूड जैमे डिवाइड किती हुए gam तो साड़्डी डिगरी नॉर्थ तो साड़्डी ती डिगरी साउथ तक जेड़ा जोण आएगा न इस जोन नूँ बोले है जह लैँ ऐँगा जू में एनुकी बोल दिया ट्रोपिकल जोन और एस हिस्से तेना हमेशां सान्रेज ड्रेक्ट पहनेंगी है क्यों क्योंकि आपा हुने समझा सी भी आर्थ दा टिल्ट है किना टिल्ट है साटे तेई डिग्री दा टिल्ट है मतलब एस टेट्डे होन दे बावजुद भी आई कोईटर मतलब पूमद रेखा थे हमेशां वर्थ जिदियां सुबह दियां किरना बिल्कुल सितियां पहन दियां अपने चीज बड़ी क्लियरली था ता किया भी एस हिस्से तेना संड्रेज बिल्कुल ड्रेक्ट पहनेंगी है ता पॉइंट एए भी एस हिस्से नूँ जीरो डिग जीरी जीड़ा नोर्थ है 23.5 नोर्थ तु 66.5 नोर्थ तक यहनों टेम्परेट जोन कहा देंदे और अगेन साउथ अले जोन अगेन टेम्परेट जोन कहा देंदे ठीक है और लास्ट ते उपर क्यों एगा संड्रेज कि मैं टेड़ी होन कर के दिमें तुसी आप इमेजिन कर सको सकते हो नवी कोई भी अबिजेक्ट आगर टेड़ी है टेड़ी है टेड़ी कहा देंदी है. ठीक है? देन एक होर ची देखो. देखो. होना किया है ऐस Equator zone नूँअ Equator तो Tropical of Cancer तक दे Equator तो Tropical of Capricorn तक जिनूँ अपा Tropical zone नाम देनी है इस नूँ another name नाल जाने है कि कहनदी है नूँTaurade zone कहा देन दी है. ठीक है? Taurade ना मदलब हुन्दा है होट जोन जय थे बहुत जयाद कुकि आवेखो यह यह असे अते इस संड इस ड्रेक्ट पहरी यह नौ ता एस करके इस ट्रॉपिकल जोन नू अदर केड़ी नाम नाल जाने हैं जैने हैं टोरेड जोन नाल जाने हैं उपर आप नौर्थ चाह जालेगी, अपर आप नू की कमांगे, नौर्थ टेम्परेट जोन, और नीचे आप नू की कमांगे, साउथ टेम्परेट जोन, देखो, एथे भी देखो, मैं ग्रीना ले इसे नू टेम्परेट जोन, और ओंली टेम्परेट जोन क्या है, तो इनू तो इनु ने नोर्थ टेमप्रेट जोन कमां गि और साथटे थिगरी साथटे एक टिव तक एनु साथते नहीं परनीरी नगिए थीज रूदल मुर्ड जोन हे आगया HA इन्हों और अपर होर की कह सकते हैं, अन्दा अनदर नेम क्यों गया, phased zone, ठीक है, तो उपर, बिल्कुल उपर किया गया नौर्थ पोल, और नौर्थ पोल दे जस्ट नीचे किया गया, phased zone, जैन्हों अपर पोलर जोन भी कह दिने हैं, जित्थे जड़ी यह ठंड है, माइनस वी, टी डिगरी तक पहुंँ जाती है, ठीक है, ता यह सारी details ही, किन्दे बारे latitude बारे, भी latitude imaginary lines है, जिड़ी यह वेस्ट तों, इस्ट तक ही imaginary आपर ड्रा किती हैं, फिर आप आए वेख्या, कि latitude बारे एक point है समझा, कि यह नहीं नेमिंग केस साब नाल है, सेंटर ते ही को Antarctic Circle आगया, ठीक है, अगर तानों यह पुच्छा जावे, कि एस lines दा benefit किया है, तो simple जी कहला है, कि जिड़ थे, जिस जोन थे, सूरे दिया किरना direct पहनी है, उत्थे उन्नी ज्यादा गर्मी बात दोएगी, क्यों क्योंकि एस सूरे आपनी तरती दे, एस tilt दे करके, एस कि बिल्कुल सेंटर ते सन है, ठीक है, तान बिल्कुल सेंटर ते अगर सन है, अगर बिल्कुल सेंटर ते एथे, एस हिसे दे मालो सन है, ठीक है, बिल्कुल सेंटर ते अपर लेके चल दिया, पर वीदन लेके चल दिया, थोड़ा नीचे होरे नूडरा कर लेने, भी अथे तो जीकर यहां sun raise होगेँ, वो एस हिस्से थे बिल्कुल direct पहरीआ होनी गया, ठीक रहा है लोग लेकिन जे मैं इस छीजनों फोड़ा जी अनलाईज करके देख कर देखां, जो मैं की देखंगा मेरा आवला हिस्स हाएगा ना आवला और अगेन एमी नीचे आली साइड जड़ा मेरा इस्सा होएगा ठीक है एथे जड़ी है संड्रेज है एथे डिरेक्ट नहीं पहने गया क्यों गेड़े एसी से इनिया डिरेक्ट नहीं पहने गया मतलब काट्टो नहीं गया क्यों काट्टो नहीं गया क्यों काट्टो नहीं क करके जड़ा सूरज है ना ओ बिल्कुल सिद्धा इस पूमद रेखाते रहेगा पूमद रेखाते जदो सूरज बिल्कुल सिद्धा रहेगा तो मतलब एथे गर्मी बहुत ज़्यादा ऐगी धर इदन आपा हुने की क्या है पिजड़ा आपना ट्रोपिक ओफ कैंसर तो लेक टां वोन की है एसे जी नो हो रपादवारा चंगी दरा हमें दिया देखो अगर सुन्रेज एथे ड्रेक्ट पारियासी ता एन्नो आपा नाम की दिता जाता आपा नाम दिता ट्रोपिकल जोन जा आप एन्नो नाम की दिता टोरेट जोन ठीक ओन ओबला हिसा है जित्धे सं पूरिज बिल्कुल भी नुर्थन पोंच रहीं है कीड़ी है यह नइन सिर्फ की जा रही है। केड़े हिस्से ते संड्रेज नहीं पहुंच पा रही हैं एस हिस्से ते उपर आले हिस्से ते संड्रेज नहीं पहुंच रही हैं तो एथे क्योंगी बरफ जम्मी होगी that is the reason अपा नाम की दे रहे हैं एस हिस्से नो आपा नाम दे रहे हैं बिल्कुल अले उपर अले हिस्से नो की आपा नाम देने हैं जात दे रहे हैं आपा फिस्ट जोन और जा आपा नो की दे रहे हैं फिस्ट जोन आस उपर अले हिस्से नो और जा आपा नो अरूर की कह रहे ह इनों आपो पोलर जोन करें आई होप कि तुसी एची लेटिटूड दा कंसेप्ट समय लागी होएगी कि लेटिटूड बेसिकली imaginary lines है west to east तक जिन्हों आपड रा किता है लेटिटूड दे बेस ते अपा एगाल समझी है कि लेटिटूड दे बेस ते युद्ध है कि पूरी अर्थ दे जड़े ज़े ज़े जोन ते कि नहीं जादा गर्मी होएगी एस दा कंसेप्ट अपनों समझांता है और जैसे सिसे से संड्रेज ट्रेक्ट पैनिंग या वो सिसे ते हमेशा गर्मी जादा होएगी ते जिमें-जिमें अपा एकोटर तो दू बद्धर आपा काल दे लेक्चर गवेज लेटिटूड तो बाद अग्वा लोंगीटूड नों समझांगे थेंक्यू सो मच इस वीडियो नों देखन देली प्लीज चैनल नों बत्वाद सब्सक्राइब करो वीडियो नों शेर करना ना पले हो थेंक्यू थेंक्यू सो मच है